Hello guys welcome back to my channel The Vigour and Vision and welcome back to my another video. वैसे तो आप सबको टाइटल पढ़ के पता चल ही गया होगा कि मेरे साथ हुई है एक छोटी सी ट्रेजेडी जो कि मेरे साथ ना एक्चुअली ऐसी ट्रेजेडी वैसे पहले नहीं हुई। इस ट्रेजेडी के बारे में बात हम बाद में करते हैं। इस वीडियो पे बढ़ने से पहले अगर आप सबने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज जाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिसका नाम है the Vigour and Vision. And उसके साथ ही एक बेल बटन भी होगा, आप उस पर भी हिट कर देना ताकि जो भी मेरी वीडियोस के अपकमिंग नोटिफिकेशन हो वो आप सबको मिलती रहे। एंड अब चलते हैं वीडियो की तरफ। एंड जो ट्रेजेडी हुई है पहले मैं उसके बारे में आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ कि क्या हुआ था और क्या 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 कैसे कैसे कुछ कुछ हुआ था, जो भी चीजें हुई थी वो सारी मैं आप सबके साथ पहले शेयर करती हूँ। एंड then हम करेंगे unboxing उस वाले पार्सल की, जिस वाले पार्सल के बारे में मैं बात कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैं बात करती हूँ कि बहुत सारे लोग जानते होंगे cuffs and lashes by Nidhi Katiyar, उनकी वेबसाइट है ये। एंड उन, वो ना बहुत ही अच्छी अच्छी चीजें सी लॉन्च करते हैं एंड वो भी मेड इन इंडिया होती है, प्योरली मेड इन इंडिया। अगर कोई भी चीज मिल रही है ना तो वो आप चेक कर सकते हैं cuffs एंड लैशेज पे। वहां पे आपको अगर आप चाहते हैं कि आप मेड इन इंडिया चीजें ही खरीदें अपने मेकअप के लिए भी, बेसिकली मेकअप के लिए ही चीजें खरीदें, तो वो आप cuffs एंड लैशेज पे एक बार जाके चेक कर सकते हैं। एंड उनका एक खुद का ब्रांड है cuffs and lashes by Nidhi Katiyar. तो आप वहां पे ना बहुत सारी चीजें आई हुई हैं, उन्होंने बहुत सारी न्यू लॉन्चेस करी हुई हैं। तो उन न्यू लॉन्चेस में ना एक कलर पॉप के आईलाइनर्स थे जो ना उन्होंने पहले भी उन ColourpopEyelinersFromCuffsnlashes के बारे में बात करी थी। एंड जब ही वो आईलाइनर्स लॉन्च हुए ना, मैंने उसी दिन ऑर्डर कर दिया था। वो था ट्वेंटियथ ऑफ नवंबर को आ, उन्होंने कलर पॉप के जो भी आईलाइनर्स थे ना वो उन्होंने लॉन्च करे थे। एट इन कलर्स आए हैं, सॉरी एट इन कलर्स आए हैं वो वाले ColourpopEyelinersFromCuffsnlashes। एंड मैंने ना उनमें से सेवन आईलाइनर्स ऑर्डर कर दिए थे क्योंकि उस टाइम एट्थ कलर जो था ना वो अवेलेबल नहीं था उनकी वेबसाइट पे। एंड उसके साथ ही मैंने एक ना मेकअप मैंने एक मेकअप ब्रश क्लेंजर होता है, मैंने वो ऑर्डर करा था। तो ट्वेंटियथ को मैंने ये वाली सारी चीजें ऑर्डर करी थी, एट मिला के उन सारी चीजों को एट चीजें ऑर्डर करी थी। तो मैंने ऑर्डर कर दिया। एंड क्योंकि तभी आप सबको पता है कि मेरी मेरी भैन दा ब्याह सीरीज स्टार्ट कर ली थी मैंने तब तक। एंड वो सीरीज स्टार्ट हुई थी। एंड उसके बाद ही ये वाले मेरे जो कलर पॉप के आईलाइनर्स है ना वो मुझे रिसीव हुआ। वो वाला पैकिंग मुझे ना विद इन टू डेज में ही रिसीव हुआ। तो I was very happy कि मैं अब लुक्स कर पाऊंगी उन डिफरेंट डिफरेंट कलर आईलाइनर्स को यूज करके। बट जब मैंने उस वाली जो वो वाला मेरे पास पार्सल आया था उसे पार्सल को ओपन करा। एक्चुअली मेरे पास वीडियो भी है उस वाले पार्सल की, तो वो मैं आप सबको अभी दिखाऊंगी कि मैं किस वीडियो की बात कर रही हूँ, ये किस पार्सल की बात कर रही हूँ। तो मैंने ना वो वाला पार्सल ओपन करा, I was very excited कि मुझे मेरे सारे कलर पॉप के आईलाइनर्स आज ही रिसीव हो रहे हैं। तो मैंने फटाफट से उस वाली पैकिंग को ना खोला और मैंने क्या देखा वो आप सब देख लीजिए कि मैंने क्या देखा। पहले आप वीडियो देख लीजिए एंड उसके बाद बात करते हैं कि क्या क्या चीजें थी और क्या हुआ था मेरे साथ। तो देख लीजिए आप वो वाली वीडियो एंड उसके बाद मैं आप सबसे बातचीत करती हूँ फिर। गलत था तो नहीं दे गया मैनू?
कोमल ही लिखा है ਉਹਦੇ ਤੇ।
मंगवाया मैं कुछ हो रहा है, आया मैनू कुछ हो रहा है। मजाक वाली गल ना कर। What the hell?
वो कहते दो दिन बाद ही आ रहा है, फिर वो गलत है।
ਖੋਲ ਕੇ ਤਾਂ ਦੇਖ ਕੀ ਪਤਾ ਲੱਗ।
जैसे कि आप सबने मेरी वीडियो देख ही ली है कि मेरे साथ क्या हुआ। ये मेरे साथ पहली बार हुआ कि मैंने कुछ मंगवाया और मुझे रिसीव कुछ और हुआ। एंड ये मेरे साथ पहली बार ही cuffsnlashes पे हुआ है। मैंने cuffsnlashes पे पहले भी बहुत बार शॉपिंग करी है, ऐसा नहीं है कि मैंने आज ही करी थी या इस बार ही करी थी शॉपिंग, बट पहले मेरे साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ। बट ये फर्स्ट टाइम था कि मेरे साथ ऐसा हुआ कि मैंने प्रोडक्ट्स कुछ और ऑर्डर करे एंड मुझे रिसीव कुछ और हुए। तो मैं बहुत ज्यादा शॉक्ड हो गई थी वैसे देख के प्रोडक्ट्स कि मैंने कुछ और मंगवाए एंड मुझे कुछ और रिसीव हो गया, पता नहीं पार्सल गलत ना आ गया हो या आ, क्या सीन हुआ है। तो मैं बहुत ज्यादा घबरा गई उस टाइम पे। एंड तब तक ना साढ़े दस भी नहीं हुए थे, क्योंकि उनकी जो वेबसाइट पे लिखा हुआ है कि हम कब कस्टमर केयर से आ, मतलब कि कांटेक्ट कर सकते हैं, तो वो साढ़े दस बजे लिखा हुआ था। तो मैंने दस बजे ओपन करा था, तो मैंने ना साढ़े दस बजे उन्हें कॉल करी। उनका फ़ोन बंद था वैसे उस टाइम पे। उन, उनका जो नंबर ऑन हुआ ना वो हुआ टेन फोर्टी फाइव पे। तो मैंने तब उन्हें कॉल करी एंड उनसे बात करी कि ऐसे ऐसे करके मुझे ऐसा ऐसा हुआ है। तो उन्होंने कहा कि एक मेल आप मुझे छोड़ दीजिए एंड उसके बाद ही जो भी प्रोसेस होगा फर्दर वो होगा। तो मैंने मेल छोड़ दी, तो मुझे दो दिन तक कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। एंड उसके बाद मैंने ना दोबारा उन्हें मेल करी कि मुझे कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आया है एंड कोई भी आगे फर्दर प्रोसेस नहीं कंप्लीट हो रही है तो क्या करा जाए। तो उसके बाद मैंने ना उन्हें मेल करने के बाद मैंने कॉल भी उन्हें अगेन करी और उन्होंने कहा कि मैम आपकी रिक्वेस्ट अब मैं एक्सेप्ट कर रहे हैं एंड आगे प्रोसेस कर रहे हैं उस चीज को। वहां पे ना एक डिटेल आती है हमारे पास, मैं आप सबको दिखाऊंगी। जो भी मेरा जो मैंने सेकंड पार्सल मंगवाया हुआ है ना उसमें आई हुई है ना वो वाली चीज मैं दिखाऊंगी कि मैं किसके बारे में बात कर रही हूँ, वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगी। एंड वो वाली चीज थी चिट, एंड जहां पे हम मेरा एड्रेस लिखा हुआ था, उनका एड्रेस लिखा हुआ था एंड साथ में नीचे लिखा हुआ था कि क्या क्या आइटम्स मैंने ऑर्डर करी हैं, बट उसके उलट मुझे आइटम्स आई हुई थी। तो उन्होंने कहा कि, कि मुझे एक ना स्नैप खींच के आप जीमेल पे मेल कर दीजिए, तो मैंने वैसे ही करा। एंड मेरा एक्चुअली उसके बाद मैं हो गई बहुत ज्यादा बिजी अपनी सिस्टर की वेडिंग में। जैसे कि आप सबको पता है कि मैं अभी currently back back to back अपनी सिस्टर की जो भी मेरी भैन दा ब्याह सीरीज की वीडियोस मैं डाल रही हूँ, तो उसमें मैं बहुत ज़्यादा बिजी हो गई। तो कल हो गए मुझे तकरीबन 12 से 13 दिन हो गए थे और मुझे कोई रिस्पॉन्स नहीं आया था। तो मैंने क्या करा, मैंने ना फिर से उन्हें मेल ड्रॉप करी कि भैया ऐसे ऐसे करके कि इतनी ज़्यादा दिक्कत है कि आपने मतलब कि कोई भी रिस्पॉन्स नहीं हुआ, मुझे कोई भी नहीं दिया गया। तो उन्होंने मुझे तब भी मुझे मेल आ गई उसके बाद थोड़ी देर बाद कि मैम भी ऐसे ऐसे करके प्रोसेस हो गया, आपके रिटर्न का जो भी सिस्टम है ना वो सारा प्रोसेस हो चुका है। एंड अगले दिन ही मुझे उनका मैसेज आ गया कि जो भी रिटर्न था मेरी चीज का, एक्चुअली मैंने वो वाला पार्सल फिर रिटर्न के लिए ही भेज दिया था, मैंने रिप्लेस नहीं करवाया उस वाले पार्सल को। मुझे ऐसा था कि अब मैं रिटर्न ही कर देती हूँ क्योंकि बहुत ज्यादा लंबा प्रोसेस था अगर मैं रिप्लेस करवाती उस वाली चीज को, इसलिए मैंने रिटर्न कर दिया उस वाली चीज को। तो मैंने रिटर्न के लिए करा तो मेरा कल चार दिसंबर थी, आज है फिफ्थ दिसंबर, मैं आज शूट कर रही हूँ। तो कल था फोर्थ ऑफ दिसंबर, तो कल मेरा जो भी रिटर्न वाला पार्सल था वो लेके गए हैं भैया। और उसके बाद उन्होंने मुझे जो भी मुझसे रिसीव करने आए थे उन्होंने कहा था कि मैम ये स्कैन होगा एंड उसके बाद मतलब कि जो भी प्रोसेस होगी ना वो वो जो बैक एंड होता है वहां से प्रोसेस होगा। तो मैंने कहा ओके चलो ठीक है। तो मेरी जो मनी है वो अभी तक नहीं आई है, तो अटकी हुई है। बट मुझे एक चीज अच्छी लगी इनकी कि जो कस्टमर केयर है ना बहुत ज्यादा कोऑपरेटिव है ये। आ, मुझे भी पता है कि हर किसी से गलती हो सकती है, हो, हो सकता है कि थोड़ी बहुत आ, वो वाली चीज में गलती हो गई हो। तो मुझे पहले पहले तो बहुत ज्यादा डर लगा क्योंकि कभी मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ कि मैंने पहले ही ऑर्डर करा एंड मुझे कुछ और ऑर्डर रिसीव हुआ रहा है। तो ये वाली चीज थी कि मैं बहुत ज्यादा घबरा गई थी। पर मैं आप सबको बता दूं, अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है cuffsnlashes पे तो आप घबराइए मत, आपको कस्टमर केयर पे सिंपली बात करनी है एंड वो आपकी रिक्वेस्ट को बहुत ही अच्छे से सुनते भी हैं और आपकी रिक्वेस्ट का ध्यान भी रखते हैं एंड कंप्लीट भी करते हैं। क्योंकि कल जब मेरा पार्सल रिटर्न हुआ तो I was very happy कि हाँ अब ठीक है कि अब सारी प्रोसेस हो रही है सही सही। तो यही थी एक छोटी सी स्टोरी जो कि बहुत ही ज्यादा लंबी होगी, जो मेरे साथ ट्रेजेडी हुई है वो मैंने आप सबके साथ शेयर करी। बट मैं बस cuffsnlashes वालों को इतना ही कहना चाहती हूँ कि आप बस थोड़ा सा और केयरफुली काम करिए, मतलब कि पैकेज जो भी बनाते हैं, मुझे पता है कई बार नेम सेम होने की वजह से भी ये वाली प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकते हैं, बट इससे एक्चुअली कस्टमर्स को ज़्यादा सफ़र करना पड़ता है। बट मैं बस सिर्फ इतनी सी मेरा सुजेशन है cuffsnlashes को कि प्लीज़ एक बार आप रीचेक ज़रूर कर लिया करें। अगर किसी भी आप किसी का भी, मेरा नहीं पर्टिकुलर, किसी का भी आप डिस्पैच कर रहे हैं, किसी का भी आप अगर कोई भी प्रोडक्ट्स उन्होंने मंगवाए हुए हैं तो आप एक बार रीचेक ज़रूर करें कि वही वाले प्रोडक्ट्स जा रहे हैं या नहीं जा रहे। बस ये मेरी छोटी सी सुजेशन है उनके लिए। बाकी आई, आ, मुझे पर्सनली cuffsnlashes बहुत पसंद है, ऐसे नहीं कहूंगी कि हाँ भी मेरे प्रोडक्ट्स गलत आ गए तो मुझे cuffsnlashes बिल्कुल पसंद नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। मैं आगे भी शॉपिंग करती रहूंगी। आप खुद देखिए कि मैंने सेकेंड टाइम रिस्क लिया है इस चीज़ का, बट इस टाइम मैंने, मैं आप सबको वैसे ही दिखा देती हूँ कि मैंने कैश ऑन डिलीवरी का करा था, क्योंकि I was very scared कि कहीं ऐसा ना हो फिर दूसरी बार मेरे पास प्रोडक्ट्स गलत आ जाएं। बट अभी तक मैंने खोला नहीं है, सस्पेंस है अभी भी इसमें कि अभी तक मैंने ओपन नहीं करा है इस वाले प्रोडक्ट को। तो फटाफट से करते हैं इसकी unboxing एंड देखते हैं कि वही प्रोडक्ट्स रिसीव हुए हों जो इस बार मैंने मंगवाए हैं। प्लीज होपफुली, मतलब फिंगर क्रॉस कर रही हूँ इस टाइम तो मैं अपनी कि प्लीज इस बार प्रोडक्ट सही आ जाए, क्योंकि इस बार मैंने पिछली बार से ज्यादा पैसे लगाए हैं, क्योंकि उस टाइम पे एक उनके पास कलर पॉप का आईलाइनर नहीं था, वो इस टाइम था, तो मैंने फटाफट से आठों के आठों ऑर्डर कर डाले एंड अब मेरे पास हैंड में है मेरे। एंड जो भी ब्रश, ब्रश क्लींजर था वो भी मैंने अगेन मंगवाया क्योंकि उसकी जरूरत पड़ती है तो करके। तो फटाफट से करते हैं इसे ओपन एंड बहुत ज्यादा सारी बातें हो चुकी हैं। तो पहली बात तो मैं निधि मैम को thank you कहूंगी कि उन्होंने इंडिया में मेरे, मेरे हिसाब से मेड इन इंडिया में कोई भी ऐसे ColourpopEyelinersColourpopeyelinersfromCuffsnlashes नहीं है अभी तक जो कि अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के हों, एंड मुझे कलर्स बहुत ज़्यादा पसंद हैं। तो thank you Nidhi ma'am कि आपने ये वाले कलर पॉप के आईलाइनर्स लॉन्च करे। तो अभी तो फिलहाल मैंने ओपन नहीं करे हैं, बट स्टिल मैं आप, आपको thank you कह रही हूँ इस चीज़ के लिए कि बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। बिल्कुल सही बात है आपकी कि मेहनत पे ही दुनिया टिकती है एक्चुअली। तो फटाफट से इसे ओपन करते हैं अभी, होपफुली सब सही हो इस बार। मैं आपको सच दिखा दूं वैसे कि ऐसे मैं ना जो आपको कह रही थी कि मुझे रिसिप्ट वगैरह की काइंड ऑफ मैं बात कर रही थी ना, वो ऐसा होता है, ऐसा इसमें ना फोल्ड होके हमारे नीचे वाली साइड पे सारे आइटम्स लिखे हुए हैं, मेंशन करे होते हैं कि क्या क्या आइटम्स हमने मंगवाए हुए हैं, वो वाली चीज़ आप देख सकते हैं यहाँ पे cuffsnlashes बाय निधि कटियार। तो ये वाले मैंने वेबसाइट से मंगवाया है, आपको ऐसा ना हो कि मैंने, मैं ऐसे ही बोल रही हूँ। तो ये मेरा सेकंड है, तो आप वैसे भी फर्स्ट तो देख ही चुके हैं, तो ये मेरी सेकंड परचेज है। होपफुली मुझे सही ही रिसीव हुआ हो, क्योंकि I am really excited for this. मैं दूसरी बार गलत प्रोडक्ट्स नहीं देखना चाहती, प्लीज। फाइनली मुझे दिख रहा है कि ये, ये देखिए आप कलर्स दिख रहे हैं इसमें, तो I am relaxed <laughs> right now but I have to open it quickly. And मुझे ना ये पहले नहीं रिसीव हुए आ, मतलब मुझे इस बात की शिकायत आपसे रहेगी ज़रूर कि मुझे पहले नहीं रिसीव हुए ये, क्योंकि मुझे जब ज़रूरत थी ना तब मुझे ये रिसीव नहीं हुए। चलो एनीवे anyway, अब रिसीव हो गए, बस बात इतनी है। इनकी पैकेजिंग मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। And one more thing guys, ये मैंने ना ऑर्डर पता है कब करा है? ये मैंने ऑर्डर करा है थर्ड ऑफ दिसंबर को, आई थिंक, हाँ थर्ड ऑफ दिसंबर को ऑर्डर करा है और इन बिटवीन टू डेज मुझे ये वाला पार्सल रिसीव भी हो गया। और देखिए कितनी क्विक डिलीवरी है इनकी। एंड सच में कमाल कर दिया cuffsnlashes वालों ने कि इतनी क्विक डिलीवरी मतलब हमें दी है। सिंपल सी बात, मोहियात करवाई है, I don't know what. वैसे एक ना आईलाइनर बाहर निकल चुका है पहले, मैं दिखा दूं, ये देखिए, वाओ, मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ आईलाइनर्स को देख के। I am really very happy. Oh my goodness, दिखाती हूँ मैं आप सबको क्या क्या मुझे रिसीव हुआ है। ये ना मुझे खाली सा लग रहा है, बिल्कुल ही हल्का है, कुछ भी नहीं है इसमें, I don't know. ये है एंग्योर का makeup brush cleanser series three seconds colour off quick wash beauty tools. ये वाला कुछ इस तरह से, पहले इसे ओपन करते हैं कि क्या है ये ऐसा। ये कुछ इस तरह से ओपन होता है। ओ वाओ, ये आप देखिए कुछ, हाँ, इसमें कोई फ्रेग्रेंस नहीं आ रही है एज सच, मुझे तो कोई फ्रेग्रेंस फील नहीं हो रही है इसमें। कुछ इस तरह से ये बहुत ही ज्यादा हल्का है, मुझे ऐसे लग रहा था कि इसमें तो कुछ है ही नहीं, इतना ज्यादा हल्का है ये। बट फटाफट से इसे बंद कर दूं पहले मैं। अब इतना ज्यादा हल्का है ना, ये आपको फील होगा कि इसमें कुछ भी नहीं भर के दिया है इन्होंने, ऐसे ही दे दिया है जस्ट नॉर्मली। और आपको दिखाती हूँ मैं मेरे फेवरेट्स, ये ColourpopEyeliners. And one more thing guys, मुझे ना एक फ्री लिपस्टिक मिली है जो कि है the makeup story happily ever after. मैं एक बात बताऊं, ये मेरे पास सेम शेड पड़ा है जो कि है ट्वेल्व कशिश। मेरे पास एग्जैक्टली सेम यही वाला शेड है, uh, कशिश ट्वेल्व। तो कोई बात नहीं, हमारे पास एक और आ गया शेड। मुझे ऐसे तो, मुझे वैसे पता नहीं था कि ये गिफ्ट मुझे रिसीव होने वाला है। तो thank you cuffsnlashes कि आपने मुझे ये वाला गिफ्ट भेजा। Thank you so much. And this is such a beautiful shade, आप देख सकते हैं। एंड इस वाले शेड का ना मैं आपको स्वॉच दे देती हूँ, बहुत ही प्यारे वाला शेड है, रस्टी ब्राउनी कलर कह सकते हैं आप इस पे। एंड, uh, इसे वाह, आप खुद देखिए कितना प्यारा कलर है। एंड इसमें ना बहुत ही अच्छी फ्रेग्रेंस है, मतलब फ्रेग्रेंस वाली है ये लिक्विड लिपस्टिक, तो बहुत ही अच्छे वाला कलर है ये, आप देख सकते हैं। एंड आपको ना जो ये वाली लिक्विड लिपस्टिक्स है ना, ये बहुत ही चीप प्राइस में मिल जाएंगी। एंड ये वाली जो लिक्विड लिपस्टिक है ना, ये मेरी फेवरेट यूट्यूबर है जिनका नाम है शाई स्टाइल्स, ये उनकी लॉन्च थी। एंड जब मैं उन्होंने लॉन्च करा था ना तो I was very excited. जो उन्होंने ना पहले लिपस्टिक लॉन्च करी थी वो I think six shades launch करे थे। वो वाले सिक्स शेड्स मैंने नहीं मंगवाए थे, मैंने उसके बाद जो उन्होंने लॉन्च करे थे ना शेड्स, मैंने वो वाले शेड्स ऑर्डर करे थे। तो ये उन वाले शेड्स में से है जो उन्होंने बाद में लॉन्च करा था, तो ये वो वाला शेड है जो कि है ट्वेल्व नंबर कशिश, ठीक है। एंड uh, मैं आप सबको दिखाती हूँ, मेरे पास मेरे हैंड्स में है, I can't believe कि मेरे पास मैंने ना बस I am very happy to see these coloured eyeliners. आप देखिए कितने ज्यादा प्यारे हैं ये वाले eyeliners. You all can see these eyeliners. ये है एट शेड्स में। मैं आप सबको ना सबके फटाफट से नेम्स बता देती हूँ। मैं आप सबको कोई भी स्वॉच, मैं आप सबको इनमें इनके कोई भी स्वॉचेस नहीं देने वाली हूँ क्योंकि मैं इनकी अलग से वीडियो बनाने वाली हूँ स्पेशली। एंड क्योंकि मुझे ना इनका बहुत बेसब्री से वेट था एंड फाइनली ये आज मेरे हैंड्स में है and I am seriously very happy कि मेरे पास ये वाले आईलाइनर्स। एंड सीरियसली मैं बताऊं कि हाथ में इतने ज्यादा सुंदर लग रहे हैं ना ये वाले सारे के सारे कलर्स कि मेरा मन कर रहा है मैं सारे के सारे अभी लगा लूं अपनी आईलिड पे। तो बट नहीं, ऐसा नहीं करना है हमें, आ, क्योंकि मैं आपको पता है गाइस कि जब तक मैं, अगर मैंने आप सबको कहा है कि मैं किसी चीज का रिव्यू दूंगी एंड अब मैं उस चीज को ना पहले यूज नहीं करती हूँ बिल्कुल भी, मैं उस चीज को तभी यूज करती हूँ जब आपको रिव्यू देना होता है। जैसे कि मोस्टली हो गए आ, ये आई शेडो हो गया, मेरे पास एक आई शेडो आया था, वो मैंने एक महीना तक उस वाले आई शेडो को हाथ तक नहीं लगाया था। रीजन था कि मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहती थी एंड उसके बाद ही मैं उस वाली चीज को यूज करना चाहती थी। और सेम मैं इनके साथ करने वाली हूँ, जब तक मैं इनका रिव्यू नहीं आपके साथ शेयर करूंगी तब तक मैं इन्हें यूज करना नहीं शुरू करूंगी। बट मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इन्हें यूज करने के लिए। तो फटाफट से ना नेम्स इनके जान लीजिए कि क्या क्या नेम्स है, बहुत इंटरेस्टिंग नेम्स है क्योंकि मैंने ना निधि मैम की वीडियो देखी थी जिनमें उन्होंने ये बताए थे, मैंने उन्हें उनकी वीडियो देखने से पहले ही ऑर्डर कर दिए थे वो वाले जो मेरा फर्स्ट पार्सल था ना, मैंने पहले उनकी वीडियो नहीं देखी थी, मैंने फटाफट से ऑर्डर कर दिया था कि हाँ आ गए हैं अब कलर पॉप के आईलाइनर्स। तो मैंने तभी तुरंत के तुरंत उन्हें ऑर्डर करा एंड फिर मैंने जाके उनकी वीडियो देखी थी। तो फटाफट से आप ज्यादा बातें नहीं करते हैं तो मैं इनके ना कलर नेम्स बता देती हूँ। जो फर्स्ट है ना वो है cuffsnlashes का कलर पॉप लाइनर खलीसी, यहाँ पे इनके सारे नेम्स लिखे हुए हैं। ये फर्स्ट है खालीसी, खलीसी जो कि है व्हाइट कलर का। सेकंड है स्काई मी, बहुत ही प्यारे वाला कलर है। यहाँ पे आपको सारे कलर्स मिल जाएंगे एंड ये क्रुएलिटी फ्री है, मेड इन इंडिया है एंड पैराबिन फ्री है। यहाँ पे आपको सब कुछ लिखा हुआ मेंशन मिल जाएगा। अभी ज्यादा डिटेल नहीं दूंगी मैं, क्योंकि फिर आप <laughs> फिर मेरी दूसरी वीडियो बनाने का क्या फायदा होगा अगर मैंने आपको सारी डिटेल इसी वीडियो में दे दी तो। इसीलिए मैं अपनी दूसरी वीडियो बनाऊंगी जिसमें मैं इन्हें यूज भी करूंगी एंड इनके सारे स्वॉचेस भी आप सबके साथ शेयर करूंगी। तो जो जो येलो वाला है उसका नाम है बम्बल बी, ये देखिए colour name is bumble bee. यहाँ पे आपको सारे कलर्स नेम मिल जाएंगे इसके। एंड जो नेक्स्ट है वो है जयपुर ड्रीम्स। ये वाला जो था ना शेड, ये वाला पहले उनके जो था वेबसाइट पे अवेलेबल नहीं था ये वाला शेड, तो अब आ गया था तो फटाफट से ऑर्डर करना बनता था अब तो। तो नेक्स्ट शेड है वो है जैफरन, ठीक है। एंड जो नेक्स्ट वन शेड है वो है गुलाबो, ये भी पिंक है, डार्क पिंक शेड है। एंड जो नेक्स्ट वन है वो है shade number BTS love, purple shade में है ये। एंड जो नेक्स्ट वन है वो है गुलकंद। एंड पैकेजिंग बहुत अच्छी है क्योंकि पैकेजिंग इनके पहले भी इन्होंने आईलाइनर्स लॉन्च करे हुए हैं, सेम एग्जैक्टली पैकेजिंग वैसी ही है। बाकी मैं बहुत जल्दी इन पे रिव्यू लेके आने वाली हूँ, तो stay tuned with me guys. And और यही थी मेरी unboxing इन वाले सारे प्रोडक्ट्स की। तो and I am really relaxed कि मुझे इस बार सही प्रोडक्ट्स रिसीव हुए हैं। And seriously I am very happy to see these coloured colourpop eyeliners. And so that was it for my today's video. I hope कि आप सबको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो please hit the like button on my this video and also share my this video to your family members and your friends and please subscribe to my channel जिसका नाम है The Vigour & Vision. And उसके साथ ही एक बेल बटन भी होगा, आप उस पर भी हिट कर देना ताकि जो भी मेरी वीडियोस की अपकमिंग नोटिफिकेशंस हो वो आप सबको मिलती रहे। एंड अब मैं जल्दी ही मिलूंगी आपसे मेरी नेक्स्ट वीडियो में। Till then, bye guys and thank you.